नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए पार्ट नंबर 14 है। इस वीडियो में हम CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी CPCT Exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें क्योंकि पेपर में एक क्वेश्चन से संबंधित कई प्रकार के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल नहीं है? पहला क्वेश्चन हमसे सॉफ्टवेयर से संबंधित पूछा गया है। हमें चार सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं और यहां पर हमें बताना है इनमें से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल नहीं है। सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर होता है group of instructions. Group of instructions मतलब कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों के समूह को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों के समूह को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। सॉफ्टवेयर दो कैटेगरी के होते हैं, एक होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और दूसरे होते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर मतलब ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस, कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों का समूह कहलाता है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर की दो कैटेगरी होती हैं, एक होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक होते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होते हैं जो यूजर की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, यूजर की रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर जो किसी फिक्स टास्क को कंप्लीट करते हैं, यूजर की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, उन्हें कहा जाता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जबकि सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि कंप्यूटर सिस्टम के लिए आवश्यक होते हैं, सिस्टम के लिए आवश्यक होते हैं। ऐसे सॉफ्टवेयर जिनके बिना हमारा कंप्यूटर सिस्टम वर्क नहीं कर सकता, वह कहलाते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल नहीं है? हमें चार सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं, जिनमें से तीन तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, लेकिन एक यहां पर सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? MS Word. Option number B क्या है? Screen saver program. Option number C है ऑपरेटिंग सिस्टम और ऑप्शन नंबर डी है एंटीवायरस प्रोग्राम।
जो ऑप्शन नंबर सी है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम इस क्वेश्चन का आंसर है, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है वह एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। कई प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, जैसे कि Windows, Linux, Mac, Unix, Linux, Android. कई प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C operating system. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई कंप्यूटर ऑन है लेकिन सिस्टम रीसेट पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहा है तो यह किस स्थिति में है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, यदि कोई कंप्यूटर ऑन है लेकिन सिस्टम रीसेट पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहा है तो यह किस स्थिति में है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, एक कंप्यूटर ऑन तो है लेकिन जब हम सिस्टम को रीसेट कर रहे हैं तो यह कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, मतलब यह कंप्यूटर किस स्टेट में है यह हमें यहां पर बताना है। जब कोई कंप्यूटर ऑन होता है लेकिन हम उसको यदि कोई इंस्ट्रक्शन देते हैं, कोई निर्देश देते हैं और वह उसको फॉलो नहीं करता है, कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है, तो उसे कहा जाता है कंप्यूटर का हैंग हो जाना। कंप्यूटर जब हैंग हो जाता है तो आपने देखा होगा हम कोई भी निर्देश जो देते हैं, जो कमांड देते हैं, उसको वह फॉलो नहीं करता है, कंप्यूटर हमारा रुक जाता है, स्टॉप हो जाता है, हैंग हो जाता है। यह प्रॉब्लम आपने मोबाइल में भी फेस करी होगी। मोबाइल में भी जब हम अधिक एप्लीकेशन को एक साथ ओपन कर देते हैं तो हमारा मोबाइल ऑन तो रहता है लेकिन वह रिस्पॉन्स नहीं करता है, उस स्टेट को कहा जाता है हैंग स्टेट। मतलब यदि कोई कंप्यूटर ऑन है लेकिन सिस्टम रीसेट पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहा है तो यह हैंग स्टेट होती है, हैंग स्थिति होती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हैंग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी फीचर को चालू या बंद करने वाली कैप्स लॉक जैसी कीबोर्ड कीज क्या कहलाती हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, किसी फीचर को चालू या बंद मतलब ऑन और ऑफ करने वाली कैप्स लॉक जैसी कीबोर्ड कीज क्या कहलाती हैं? एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, किसी फीचर को ऑन और ऑफ करने वाली कैप्स लॉक जैसी जो कीबोर्ड की की होती है यह क्या कहलाती हैं? Option number A combination key, option number B toggle key, option number C function key और ऑप्शन नंबर डी नेविगेशन की। कीबोर्ड से क्वेश्चन पूछा गया है। कीबोर्ड क्या होता है? कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस होती है, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस होती है।
जिससे हम डेटा को कंप्यूटर में इनपुट करते हैं। कीबोर्ड में कई प्रकार की की होती हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, कैप्स लॉक जैसी की क्या कहलाती हैं? कैप्स लॉक एक ऐसी की होती है जिसको हम ऑन कर दें तो हम कैपिटल लेटर को टाइप कर सकते हैं, और यदि कैप्स लॉक को ऑफ कर दें तो हम स्मॉल लेटर को टाइप कर सकते हैं। कैप्स लॉक यदि ऑन हो जाता है तो हम जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे वह बड़े अक्षरों में मतलब कैपिटल लेटर में टाइप किया जाएगा, और यदि हम कैप्स लॉक को ऑफ कर देंगे तो हम जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे वह स्मॉल लेटर में टाइप किया जाता है। और कैप्स लॉक एक ऐसी की है जो एक बार प्रेस करने पर ऑन हो जाती है, दोबारा प्रेस करने पर ऑफ हो जाती है। ऐसी की को कहा जाता है टॉगल की। टॉगल की कैप्स लॉक एक ऐसी की है जो ऑन होगी तो आप कैपिटल लेटर को टाइप कर पाएंगे और ऑफ हो जाएगी तो आप स्मॉल लेटर को टाइप कर पाएंगे। और ऐसी की जो एक बार प्रेस करने पर एक्टिवेट हो जाती है, ऑन हो जाती है और दोबारा प्रेस करने पर डीएक्टिवेट या ऑफ हो जाती है, वह की कहलाती है टॉगल की। टॉगल की caps lock, num lock, scroll lock, यह सभी हमारी टॉगल की होती हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, toggle key के द्वारा किसी फीचर को हम ऑन और ऑफ कर सकते हैं। कैप्स लॉक एक टॉगल की होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असेंबलर का काम ब्लैंक परिवर्तित करना है। असेंबलर का काम ब्लैंक परिवर्तित करना है। एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, असेंबलर का वर्क ब्लैंक ट्रांसलेट करना है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? बेसिक लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में। ऑप्शन नंबर बी क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में। ऑप्शन नंबर सी है असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में, और ऑप्शन नंबर डी है असेंबली लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में। क्वेश्चन असेंबलर से पूछा गया है, असेंबलर से। असेंबलर होता क्या है? असेंबलर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। लैंग्वेज ट्रांसलेटर, लैंग्वेज ट्रांसलेटर होता है असेंबलर, जिसे लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहा जाता है। असेंबलर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर या लैंग्वेज प्रोसेसर है। आपने कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर को पढ़ा होगा, सुना होगा। कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर तीनों ही लैंग्वेज ट्रांसलेटर होते हैं, तीनों ही लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं, जो एक टाइप की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को दूसरे टाइप में कन्वर्ट करते हैं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर तीनों ही लैंग्वेज ट्रांसलेटर हैं, लैंग्वेज प्रोसेसर हैं और तीनों ही सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल भी हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल जो असेंबलर है यह क्या करता है? असेंबलर असेंबली लैंग्वेज में बनाए गए प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। असेंबली लैंग्वेज में जब कोई प्रोग्राम बनाया जाता है उस प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में या बाइनरी लैंग्वेज में बदलना होता है, और यह काम किसके द्वारा किया जाता है? असेंबलर के द्वारा। तो असेंबलर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है।
लैंग्वेज प्रोसेसर है, जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। असेंबलर असेंबली लैंग्वेज में बनाए गए प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, जो असेंबलर है वह असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में या बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। यहां पर आपको दो तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। जो असेंबली लैंग्वेज है यह सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। असेंबली लैंग्वेज सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसे लो लेवल लैंग्वेज भी कहा जाता है। असेंबली लैंग्वेज सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, लो लेवल लैंग्वेज है। असेंबली लैंग्वेज के प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में बदलने के लिए असेंबलर का यूज किया जाता है। असेंबली लैंग्वेज में नेमोनिक कोड यूज किए जाते हैं। नेमोनिक कोड असेंबली लैंग्वेज में नेमोनिक कोड यूज किए जाते हैं। एम साइलेंट होता है। नेमोनिक कोड क्या है? किसी शब्द का शॉर्टकट। जैसे हमें एडिशन लिखना है तो हम ऐड लिख सकते हैं, सब्ट्रैक्शन को सब लिख सकते हैं। तो असेंबली लैंग्वेज में शॉर्ट फॉर्म यूज किए जाते हैं, इन्हें कहा जाता है नेमोनिक कोड। तो यहां पर असेंबली लैंग्वेज और असेंबलर से संबंधित हमने कई प्रकार की इंफॉर्मेशन को समझा। इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, assembly language को मशीन लैंग्वेज में बदलता है असेंबलर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक को कंप्रेस करने के लिए एमपीईजी का उपयोग किया जाता है। ब्लैंक को कंप्रेस करने के लिए एमपीईजी का उपयोग किया जाता है। हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है ब्लैंक को कंप्रेस करने के लिए, कंप्रेस मतलब साइज को कम करने के लिए। कंप्रेस करने का मतलब क्या होता है? किसी फाइल की साइज को कम कर देना। ब्लैंक को कंप्रेस करने के लिए एमपीईजी का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है ऑडियो, ऑप्शन नंबर बी है वीडियो, एनिमेशन और ग्राफिक्स। जो एमपीईजी है, एमपीईजी एक फाइल फॉर्मेट होता है, फाइल फॉर्मेट। एमपीईजी एक फाइल फॉर्मेट है, एक एक्सटेंशन है, एक फाइल फॉर्मेट है, एक एक्सटेंशन है जो कि वीडियो फाइल्स के साथ यूज किया जाता है, वीडियो फाइल्स के साथ। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, वीडियो को कंप्रेस करने के लिए एमपीईजी का उपयोग किया जाता है। एमपीईजी एक फाइल फॉर्मेट है, एक एक्सटेंशन है जिसका फुल फॉर्म होता है moving picture expert group. Moving picture expert group. MPEG का फुल फॉर्म क्या होता है? Moving picture expert group. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एमपीईजी का उपयोग वीडियो को कंप्रेस करने के लिए किया जाता है। एमपीईजी का फुल फॉर्म होता है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपाइलर क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, कंपाइलर क्या है? कंपाइलर क्या है? आज की वीडियो में ही जब हमने असेंबलर को समझा था, वहां पर हमने कंपाइलर के बारे में भी डिस्कस किया था। कंपाइलर, इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर और असेंबलर, यह तीनों ही लैंग्वेज प्रोसेसर हैं। यह तीनों ही लैंग्वेज प्रोसेसर हैं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर, यह तीनों ही लैंग्वेज प्रोसेसर हैं। यह तीनों ही लैंग्वेज ट्रांसलेटर भी हैं। लैंग्वेज प्रोसेसर या लैंग्वेज ट्रांसलेटर मतलब एक प्रकार की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को दूसरे प्रकार में बदलते हैं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर तीनों ही लैंग्वेज ट्रांसलेटर हैं, तीनों ही लैंग्वेज प्रोसेसर हैं और तीनों ही सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल भी हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल हमने असेंबलर को तो समझा। असेंबलर क्या करता है? असेंबली लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में या मशीन लैंग्वेज में बदलता है। अब हमसे पूछा गया है कंपाइलर क्या है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? यह सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में ट्रांसलेट करता है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? यह एक लो लेवल लैंग्वेज है। ऑप्शन नंबर सी क्या है? यह एक असेंबली लैंग्वेज है। ऑप्शन नंबर डी क्या है? यह ऑब्जेक्ट कोड को असेंबली लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। कंपाइलर के बारे में पूछा गया है। कंपाइलर क्या है? एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, एक लैंग्वेज प्रोसेसर है जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। और कंपाइलर करता क्या है? कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम को लो लेवल लैंग्वेज में, मतलब कि मशीन लैंग्वेज में बदलता है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को लो लेवल लैंग्वेज में, मतलब मशीन लैंग्वेज में या बाइनरी लैंग्वेज में बदलता है। और कंपाइलर कंप्लीट प्रोग्राम को एक साथ हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में बदल देता है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को एक बार में लो लेवल लैंग्वेज में बदल देता है। एक इंटरप्रेटर भी होता है। इंटरप्रेटर क्या करता है? हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन, मतलब एक एक लाइन करके लो लेवल लैंग्वेज में या मशीन लैंग्वेज में बदलता है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम को एक साथ एक ही बार में, मतलब कंप्लीट प्रोग्राम को हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में बदलता है, जबकि इंटरप्रेटर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को line by line low level language में बदलता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कंपाइलर क्या है। कंपाइलर सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में ट्रांसलेट करता है। कंपाइलर क्या करता है? सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में ट्रांसलेट करता है। जो हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम बनाया जाता है, कोडिंग की जाती है, उसे कहा जाता है सोर्स कोड। सोर्स कोड क्या होता है?
हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को या प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? सोर्स कोड। और इस सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड मतलब लो लेवल लैंग्वेज में कौन बदल देता है? कंपाइलर बदल देता है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम को मतलब सोर्स कोड को लो लेवल लैंग्वेज में मतलब ऑब्जेक्ट कोड में बदल देता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। यह सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में ट्रांसलेट करता है। सोर्स कोड मतलब हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया प्रोग्राम, ऑब्जेक्ट मतलब लो लेवल लैंग्वेज में लिखा गया प्रोग्राम जो कि कंप्यूटर के द्वारा समझा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाइनरी नंबर 101 की फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट वैल्यू क्या होगी? हमें एक बाइनरी नंबर दिया गया है जिसका हमें फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट निकालना है और आंसर बताना है। बाइनरी नंबर कौन से होते हैं? बाइनरी नंबर केवल 0 और 1 होते हैं। बाइनरी नंबर को कंप्यूटर के द्वारा उपयोग किया जाता है। हमें एक बाइनरी नंबर दिया गया है 101 जिसका हमें फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट या वंस कॉम्प्लीमेंट निकालकर आंसर बताना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही आसान है। अब cpct के पेपर में कंप्यूटर नंबर सिस्टम से, बाइनरी अर्थमेटिक ऑपरेशन से, कॉम्प्लीमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमें जो क्वेश्चन दिया गया है यह बाइनरी नंबर दिया गया है 101, इसका हमें फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट या वंस कॉम्प्लीमेंट निकालकर आंसर बताना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही आसान है। आपको यदि कोई भी बाइनरी नंबर दिया जाता है, बाइनरी नंबर में केवल 0 और 1 दो ही डिजिट होती हैं, तो जो भी बाइनरी नंबर आपको दिया जाता है आप उस बाइनरी नंबर को लिखें। बाइनरी नंबर क्या है? 101। अब जहां जहां पर 1 है आप उसको 0 से बदल दीजिए और जहां पर 0 है उसको 1 से बदल दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जो भी बाइनरी नंबर आपको दिया जाता है उस बाइनरी नंबर को हमें लिखना है। जहां पर 1 है 1 को 0 से बदल देना है और 0 को 1 से बदल देना है। आपका फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट या वंस कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना कितना आसान है। cpct के पेपर में कई बार एक क्वेश्चन फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट या वंस कॉम्प्लीमेंट का आ जाता है। आपको एक बाइनरी नंबर दिया जाएगा जिसमें 1 और 0 होते हैं, आपको 0 को 1 से बदल देना है और 1 को 0 से बदल देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो जो हमें क्वेश्चन दिया गया था उसका फर्स्ट कॉम्प्लीमेंट या वंस कॉम्प्लीमेंट होगा 0 1 0। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए 0 1 0। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लैंक को विद्युत रूप से प्रोग्राम किया जाता है और मिटाया जाता है। इसे लगभग दस हजार बार मिटाया और प्रोग्राम किया जा सकता है।
ब्लैंक को विद्युत रूप से प्रोग्राम किया जाता है और मिटाया जाता है। इसे लगभग दस हजार बार मिटाया और प्रोग्राम किया जा सकता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, ब्लैंक को इलेक्ट्रिकली रूप में प्रोग्राम किया जाता है और रिमूव किया जाता है, डिलीट किया जाता है। इसे लगभग दस हजार बार मिटाया और प्रोग्राम किया जा सकता है। यह क्वेश्चन रोम से संबंधित है, रोम से, रोम से संबंधित क्वेश्चन है। रोम क्या है? रोम हमारे कंप्यूटर की एक प्राइमरी मेमोरी होती है, प्राइमरी मेमोरी। रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory, read only memory. ROM हमारे कंप्यूटर की एक प्राइमरी मेमोरी होती है जिसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। रोम को मदरबोर्ड में इनबिल्ट किया जाता है, मतलब मदरबोर्ड को बनाते समय उसमें रोम चिप को फिट कर दिया जाता है। रोम में बायोस प्रोग्राम स्टोर होता है, बायोस। रोम में कौन सा प्रोग्राम स्टोर होता है? बायोस। बायोस मतलब basic input output system, basic input output system. ROM में बायोस प्रोग्राम स्टोर होता है। बायोस प्रोग्राम में कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शन होते हैं जो हमारे कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए आवश्यक होते हैं। बायोस रोम में स्टोर होता है और रोम में कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शन होते हैं, ऐसे निर्देश होते हैं जो हमारे कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए आवश्यक होते हैं। रोम में स्टोर प्रोग्राम को फर्मवेयर कहा जाता है, फर्मवेयर। रोम में जो सॉफ्टवेयर स्टोर किया जाता है उसे क्या कहते हैं? फर्मवेयर, जो कि होता है बायोस। रोम के यहां पर हमें चार टाइप दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है ब्लैंक को विद्युत रूप से प्रोग्राम किया जाता है और मिटाया जाता है, इसे लगभग दस हजार बार मिटाया और प्रोग्राम किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? Mask ROM. Mask ROM, mask ROM मतलब एम रोम, मास्क रोम मतलब एम रोम। एम रोम जिसका फुल फॉर्म होता है मास्क रोम, एम रोम जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? मास्क रोम। यह एक ऐसी रोम होती है जिसमें इसको बनाते समय ही डेटा को या प्रोग्राम को स्टोर कर दिया जाता है, जिसे चेंज नहीं किया जा सकता। मास्क रोम या एम रोम कौन सी रोम होती है? जिसको बनाते समय इसका प्रोग्राम भी उसमें स्टोर कर दिया जाता है और उसे चेंज नहीं किया जा सकता। मतलब एक ऐसी रोम जिसको बनाते समय ही उसका प्रोग्राम उसमें स्टोर कर दिया जाता है और इस प्रोग्राम को कभी चेंज नहीं किया जा सकता, वह कहलाती है एम रोम, मतलब कि मास्क रोम। एम रोम मतलब मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी। तो यह तो हमारा आंसर नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या है? पी रोम। पी रोम मतलब programmable read only memory, programmable read only memory, programmable read only memory मतलब यह रोम ब्लैंक होती है, खाली होती है, यूजर इसमें एक बार अपने प्रोग्राम को स्टोर कर सकता है, एक बार।
एम रोम में तो यूजर कोई प्रोग्राम चेंज कर ही नहीं सकता था, स्टोर नहीं कर सकता था, क्योंकि इसको बनाते समय ही उसमें डेटा स्टोर कर दिया गया था कंपनी के द्वारा। जबकि पी रोम कंपनी के द्वारा ब्लैंक बनाई जाती है, खाली। यूजर पी रोम में एक बार अपना प्रोग्राम स्टोर कर सकता है और फिर उस प्रोग्राम को कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता है, वह कहलाती है P ROM, programmable read only memory. यह भी हमारा आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर सी क्या है? ईपी रोम। ईपी रोम मतलब erasable programmable read only memory, erasable programmable read only memory, erasable programmable read only memory मतलब ऐसी रोम जिसमें हम डेटा को इरेज कर सकें और वापस प्रोग्राम कर सकें, मतलब पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम या नया डेटा स्टोर कर सकें, वह कहलाती है EPROM, erasable programmable read only memory, जिसमें डेटा को हटाने के लिए अल्ट्रावायलेट रेस का यूज किया जाता है। अल्ट्रावायलेट रेस आपको क्वेश्चन तैयार करना है, कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है किस रोम में डेटा को रिमूव करने के लिए अल्ट्रावायलेट रेस का यूज किया जाता है, वह होती है ईपीरोम। लेकिन हमसे क्या पूछा गया? ब्लैंक को विद्युत रूप से, विद्युत रूप यहां पे लिखा गया है, आंसर है option number D. Option number D क्या है? ईईपीरोम। ईईपीरोम मतलब electrically erasable programmable read only memory, electrically erasable programmable read only memory मतलब एक ऐसी रोम जिसमें स्टोर डेटा को हटाने के लिए और नया डेटा स्टोर करने के लिए इलेक्ट्रिक सर्किट का यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number D, EEPROM मतलब electrically erasable programmable read only memory में डेटा को हटाने के लिए और दोबारा स्टोर करने के लिए इलेक्ट्रिक सर्किट का यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ईईपीरोम। तो आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन के अंदर भी कितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, एक क्वेश्चन के अंदर भी कितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। आप इन सभी क्वेश्चन को नोट जरूर किया करें, क्योंकि जब आप पेपर देंगे तो आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे। हम एक क्वेश्चन तो समझते हैं, यह क्वेश्चन ऑलरेडी CPCT पेपर में ही आए हैं जो हम आपको तैयार करा रहे, लेकिन जब हम आपको एक क्वेश्चन तैयार कराते हैं तो हमारा यह प्रयास होता है कि उस क्वेश्चन से संबंधित जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी आपको हम तैयार करा दें। इसीलिए हमें एक क्वेश्चन को समझने में कई बार 10 से 15 मिनट का समय भी लग जाता है, वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो जाता है, लेकिन आपका एक क्वेश्चन से संबंधित जो भी और क्वेश्चन बन सकते हैं वह भी तैयार हो जाते हैं। आपको इन सभी क्वेश्चन को नोट करते जाना है, क्योंकि जब आपका पेपर होगा उस समय आप अपने नोट्स से कम से कम समय में रिवीजन कर पाएंगे। साथ ही साथ हम आपको अपने इन सभी वीडियोस का जो पीडीएफ नोट होगा वह भी प्रोवाइड करेंगे। आपके पेपर के कुछ समय पहले आपको यह सभी नोट्स टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर है? निम्नलिखित में से कौन सा एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर है? हमें चार सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होती है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एक इंटरनेट के माध्यम से होने वाला कम्युनिकेशन होता है, संचार होता है, जिसमें दो या दो से अधिक यूजर अपनी अपनी लोकेशन से किसी डिवाइस के माध्यम से कनेक्ट होते हैं और इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं। यह एक लाइव कम्युनिकेशन होता है, जिस प्रकार से कोई ऑफलाइन मीटिंग होती है, ऑफलाइन कोई मीटिंग होती है जहां पर मल्टीपल यूजर्स एक साथ इकट्ठा होते हैं और इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं, इसी प्रकार से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी होती है जिसमें मल्टीपल यूजर अपनी अपनी लोकेशन से, मतलब जो यूजर जहां पर है वहीं से किसी डिवाइस के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से मीटिंग से कनेक्ट होता है और इंफॉर्मेशन को शेयर करता है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में टेक्स्ट, इमेज, ऑडियो, वीडियो सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन को शेयर किया जा सकता है। कई प्रकार के सॉफ्टवेयर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने की सुविधा देते हैं। यहां पर हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? गूगल मीट। गूगल मीट, आप इसका नाम ही देखें, गूगल मीट, यहां पर मीटिंग में यूज होता है गूगल मीट, मतलब आंसर क्या होगा? Option number A. Google Docs तो डॉक्यूमेंट बनाने के काम में आता है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। गूगल मैप एक नेविगेशन एप्लीकेशन है जिस पर आप कोई रूट फाइंड कर सकते हो। गूगल प्ले स्टोर एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पर एंड्रॉयड ऐप को होस्ट किया जाता है, मतलब आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Google Meet. Google Meet एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर सिस्टम की कितनी जनरेशंस हैं? कंप्यूटर सिस्टम की कितनी जनरेशंस हैं? यह क्वेश्चन पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि cpct के पेपर में एक क्वेश्चन कंप्यूटर सिस्टम की जनरेशन से संबंधित जरूर पूछा जाता है। एक क्वेश्चन कंप्यूटर सिस्टम की जनरेशन से संबंधित जरूर पूछा जाता है। यहां पर आपको एक साथ पांच छह क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। क्वेश्चन क्या पूछा गया है? कंप्यूटर सिस्टम की कितनी जनरेशन है? तो कंप्यूटर सिस्टम की टोटल पांच जनरेशन है। कंप्यूटर सिस्टम की कितनी जनरेशन है? पांच, जो कि फर्स्ट जनरेशन से लेकर फिफ्थ जनरेशन तक है। कंप्यूटर की टोटल पांच जनरेशन है जो कि फर्स्ट जनरेशन से लेकर फिफ्थ जनरेशन तक है। आपको पांचों जनरेशन में यूज होने वाली टेक्नोलॉजी जरूर पता होनी चाहिए क्योंकि एक क्वेश्चन टेक्नोलॉजी का पूछा जाता है। जो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर थे इनमें वैक्यूम ट्यूब का यूज किया जाता था, वैक्यूम ट्यूब का।
सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर में ट्रांजिस्टर का यूज किया जाने लगा, ट्रांजिस्टर का। फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में क्या यूज होता था? Vacuum tube. सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होने लगी? ट्रांजिस्टर। थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर में आईसी का यूज किया जाने लगा, आईसी। आईसी मतलब integrated circuit, integrated circuit. Fourth generation के कंप्यूटर सिस्टम से माइक्रो प्रोसेसर का यूज किया जाने लगा, माइक्रो प्रोसेसर का। और जो फोर्थ जनरेशन के माइक्रो प्रोसेसर हैं वह वीएलएसआई टेक्निक पर आधारित हैं। वीएलएसआई, वीएलएसआई का फुल फॉर्म क्या है? Very large scale integration, very large scale integration. जो फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर सिस्टम हैं इनसे माइक्रो प्रोसेसर का यूज किया जाने लगा और फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर में वीएलएसआई टेक्निक का यूज किया जाता है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। जो फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर हैं इनमें यूएलएसआई और एआई टेक्निक का यूज किया जाता है। यूएलएसआई का full form ultra large scale integration होता है, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। और एआई का फुल फॉर्म होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो यहां पर हमने कंप्यूटर की जनरेशन, उनकी टेक्नोलॉजी को समझा। इस टॉपिक से एक क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा जाता है। हमसे पूछा गया था कंप्यूटर सिस्टम की कितनी जनरेशन है, कंप्यूटर सिस्टम की टोटल पांच जनरेशन है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फाइव। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस वर्ड में ड्रॉप कैप ऑप्शन किस टैब में प्राप्त होता है? एमएस वर्ड में ड्रॉप कैप ऑप्शन किस टैब में प्राप्त होता है? एमएस वर्ड से क्वेश्चन पूछा गया है, ड्रॉप कैप ऑप्शन किस टैब में प्राप्त होता है? यदि आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख रहे हैं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियोस में भी ड्रॉप कैप ऑप्शन से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चंस को तैयार किया है। क्वेश्चन क्या पूछा गया हमसे? Drop cap option MS Word के किस टैब में प्राप्त होता है? ड्रॉप कैप से संबंधित चार पांच क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको सभी को यहां पर समझना है। ड्रॉप कैप क्या होता है? जब हम किसी पैराग्राफ या सेंटेंस के पहले अक्षर को या पहले शब्द को मल्टीपल लाइन में बड़ी साइज पर टाइप करते हैं तो यह कहलाता है ड्रॉप कैप। ड्रॉप कैप मतलब किसी सेंटेंस या पैराग्राफ के फर्स्ट कैरेक्टर को, फर्स्ट वर्ड को बड़ी साइज पर मल्टीपल लाइन में ड्रॉप करने के लिए ड्रॉप कैप का यूज किया जाता है। आपने न्यूज़पेपर में, बुक्स में, मैगजीन्स में ड्रॉप कैप का यूज देखा होगा, जो कि किसी पैराग्राफ या सेंटेंस के फर्स्ट कैरेक्टर या वर्ड को मल्टीपल लाइन में ड्रॉप कर देता है और बड़ी साइज में स्पेशल इफेक्ट के साथ शो करता है। यह कहलाता है drop cap. Drop cap option MS Word के इंसर्ट टैब में प्राप्त होता है, इंसर्ट टैब में, और टेक्स्ट ग्रुप में प्राप्त होता है, टेक्स्ट ग्रुप में।
जो ड्रॉप कैप ऑप्शन है यह एमएस वर्ड के इंसर्ट टैब में टेक्स्ट ग्रुप में प्राप्त होता है। ड्रॉप कैप के द्वारा बाय डिफॉल्ट थ्री लाइंस को ड्रॉप किया जाता है, थ्री लाइंस को, और इसके द्वारा हम अधिकतम दस लाइंस को ड्रॉप कर सकते हैं, मैक्सिमम टेन लाइन को ड्रॉप कर सकते हैं। ड्रॉप कैप को हम प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है जिसमें हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट टाइप किया है। अब यदि हम किसी पहले कैरेक्टर को या शब्द को सिलेक्ट करें और इंसर्ट टैब को सिलेक्ट करें तो इंसर्ट टैब के अंदर एक टेक्स्ट ग्रुप होता है जहां पर हमें ड्रॉप कैप नाम का ऑप्शन दिया जाता है। जब हम ड्रॉप कैप पर क्लिक करते हैं तो बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट होता है नन। बाय डिफॉल्ट क्या सिलेक्ट होता है? नन। आप इसे ड्रॉप्ड कर सकते हैं। ड्रॉप्ड, ड्रॉप्ड मतलब जो कैरेक्टर हमने सेलेक्ट किया था उसे बड़ी साइज पर स्पेशल इफेक्ट के साथ मल्टीपल लाइन में शो किया जाएगा। और बाय डिफॉल्ट कितनी लाइन को ड्रॉप करता है ड्रॉप कैप? थ्री लाइंस को। बाय डिफॉल्ट कितनी लाइन को ड्रॉप करता है? थ्री लाइंस को। यदि आप इसे अधिक लाइनों में ड्रॉप करना चाहते हैं तो आप ड्रॉप कैप ऑप्शन को सिलेक्ट करें, यहां से आप इसे अधिकतम दस लाइनों में ड्रॉप कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है ड्रॉप कैप ऑप्शन हमें प्राप्त होता है इंसर्ट टैब में। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर होगा। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लैन का घटक नहीं है? निम्न में से कौन सा लैन का घटक नहीं है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। निम्न में से कौन सा लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क का कंपोनेंट नहीं है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर और मल्टीपल डिवाइसेस का कलेक्शन होता है, ग्रुप होता है। कंप्यूटर नेटवर्क का यूज इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर नेटवर्क का यूज इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है। कई प्रकार के कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं, जैसे कि PAN personal area network, LAN local area network, MAN metropolitan area network, WAN wide area network. PAN मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क जो कि साइज में सबसे छोटा नेटवर्क होता है, LAN local area network, MAN metropolitan area network और वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क। जो इंटरनेट है वह वाइड एरिया नेटवर्क का एग्जाम्पल है, जिसे नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी कहा जाता है। कई प्रकार के नेटवर्क होते हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है लैन का घटक कौन सा इनमें से नहीं है। लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। जब लैन नेटवर्क बनेगा तो कुछ हमें कंपोनेंट भी यूज करने पड़ेंगे, लेकिन यहां पर एक ऐसा कंपोनेंट दिया गया है जो लैन नेटवर्क में यूज नहीं होता। ऑप्शन नंबर ए क्या है? ट्यूब। ऑप्शन नंबर बी क्या है? एनआईसी। ऑप्शन नंबर सी क्या है? स्विच। और ऑप्शन नंबर डी है यूटीपी।
लैन नेटवर्क बनाने में एनआईसी का होना तो आवश्यक है। एनआईसी मतलब network interface card. Network interface card एक हार्डवेयर होता है हमारे कंप्यूटर का, जो कि नेटवर्किंग करने के लिए आवश्यक होता है। एनआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जो कि हमारे कंप्यूटर का एक हार्डवेयर पार्ट होता है, जो कि नेटवर्किंग करने के लिए आवश्यक होता है। स्विच, स्विच का यूज मल्टीपल डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, तो स्विच भी जरूरी है। और UTP, UTP twisted pair cable का टाइप है। यूटीपी ट्विस्टेड पेयर केबल का टाइप है। नेटवर्क में तीन प्रकार की केबल यूज होती हैं, twisted pair cable, coaxial cable और ऑप्टिकल फाइबर केबल। तो जो ट्विस्टेड पेयर केबल होती है नेटवर्क में, उसका एक टाइप होता है UTP, unshielded twisted pair cable. UTP का फुल फॉर्म क्या है? Unshielded twisted pair cable. एक होती है STP, shielded twisted pair cable, shielded twisted pair cable, और यूटीपी मतलब अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। तो एनआईसी मतलब नेटवर्क इंटरफेस कार्ड भी जरूरी है, स्विच भी जरूरी है, यूटीपी मतलब अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल और एसटीपी मतलब शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। यह तीनों नेटवर्क के लिए जरूरी है, लेकिन ट्यूब का होना जरूरी नहीं है, ट्यूब का होना जरूरी नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, tube LAN का कंपोनेंट या घटक नहीं है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक एक उंगली से टच करके स्क्रीन पोजीशन को सिलेक्ट करने की सुविधा देता है। ब्लैंक एक फिंगर से, उंगली से टच करके स्क्रीन पोजीशन को सिलेक्ट करने की सुविधा देता है। हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें यहां पर बताना है इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो उंगली से या फिंगर से टच करके किसी स्क्रीन पोजीशन को सिलेक्ट करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। आप सभी ऑप्शन को देखें तो यहां पर सभी ऑप्शन हमारी इनपुट डिवाइस हैं। इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस मतलब जिनका उपयोग डेटा को कंप्यूटर में इनपुट करने के लिए किया जाता है। और हमसे पूछा गया है फिंगर से टच करके, उंगली से टच करके, तो आंसर क्या हो जाएगा? टच पैनल। टच पैनल या टच स्क्रीन, जो कि किसी ऑब्जेक्ट को टच के माध्यम से या फिंगर से टच करके सिलेक्ट करने की, ड्रैग करने की, मूव करने की सुविधा प्रदान करता है। टच स्क्रीन या टच पैनल इस क्वेश्चन का आंसर होगा। कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, माउस एक इनपुट डिवाइस है, लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस है, और लाइट पेन और माउस पॉइंटिंग डिवाइस भी होते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, touch panel या टच स्क्रीन। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में यदि आप प्रिंट करने के लिए प्रतियों की संख्या सेट करना चाहते हैं तो उसके क्रमों से संबंधित सही विकल्प कौन सा है? एमएस वर्ड में यदि आप प्रिंट करने के लिए प्रतियों की संख्या सेट करना चाहते हैं, मतलब एमएस वर्ड से आप प्रिंट आउट निकाल रहे हैं और जो प्रिंट आउट निकलेगा उसकी आपको नंबर ऑफ कॉपीज सेट करनी है। नंबर ऑफ कॉपीज मतलब आपको अपने पेज के कितने कॉपी प्रिंट निकालने हैं, तो उसके क्रमों से संबंधित सही विकल्प कौन सा होगा? एमएस वर्ड से क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि आप एमएस वर्ड में किसी पेज का प्रिंट आउट निकाल रहे हैं और आपको उस पेज की मल्टीपल कॉपीज प्रिंट करनी है, प्रतियाँ मतलब मल्टीपल कॉपीज आप सेट करना चाहते हो कि इस पेज की दो कॉपी निकालनी है, पाँच कॉपी निकालनी है, तो आप कौन सा विकल्प सिलेक्ट करेंगे? ऑप्शन नंबर ए क्या है? फाइल मेन्यू में जाएँगे, प्रिंट पर क्लिक करेंगे, कॉपीज को सिलेक्ट करेंगे। ऑप्शन नंबर बी क्या है? फाइल मेन्यू में जाकर प्रिंट को सिलेक्ट करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएँगे, क्वालिटी को सिलेक्ट करेंगे, देन सिलेक्ट कॉपीज को सिलेक्ट करेंगे। ऑप्शन नंबर सी क्या है? फाइल मेन्यू में जाएँगे, प्रिंट पर क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज को सिलेक्ट करेंगे, पेज सेटअप को सिलेक्ट करेंगे, देन कॉपीज को सेट करेंगे। ऑप्शन नंबर डी क्या है? फाइल मेन्यू के अंदर प्रिंट ऑप्शन पर जाएँगे, क्वालिटी को सिलेक्ट करेंगे, पेज सेटअप को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद कॉपीज को सिलेक्ट करेंगे। एमएस वर्ड से क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रिंट आउट निकालते समय यदि आपको नंबर ऑफ कॉपीज सेट करनी है तो आप कौन सा विकल्प चुनेंगे? प्रिंट क्या होता है? प्रिंट प्रिंट ऑप्शन डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी प्रदान करता है, हार्ड कॉपी जिसके लिए प्रिंटर का यूज किया जाता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है और डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकालने के लिए प्रिंट ऑप्शन का यूज किया जाता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल पी, और प्रिंट ऑप्शन हमें फाइल मेन्यू में प्राप्त होता है। तो हम पहले फाइल मेन्यू पर जाएँगे, प्रिंट पर क्लिक करेंगे, वहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिल जाएगा कॉपीज, जिसमें हम सेट कर देंगे हमें कितनी कॉपीज प्रिंट करनी है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसे हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं एमएस वर्ड पर। एमएस वर्ड में यदि हमें किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है तो हम फाइल मेन्यू पर क्लिक करते हैं, प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर प्रिंट का डायलॉग बॉक्स या विंडो ओपन होती है, जिसमें एक ऑप्शन होता है कॉपीज। बाय डिफॉल्ट एक कॉपी प्रिंट होती है, आप यहाँ से नंबर ऑफ कॉपीज को बढ़ा भी सकते हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पहले हमें फाइल मेन्यू पर जाना है, प्रिंट पर क्लिक करना है, कॉपीज को सिलेक्ट करना है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर के संबंध में पीजेएल का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रिंटर्स के संबंध में पीजेएल का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रिंटर से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है, प्रिंटर के संबंध में पीजेएल का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रिंटर क्या होता है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, प्रिंटर एक हार्डवेयर डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है, हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर से रिलेटेड पीजेएल का फुल फॉर्म होता है printer job language, printer job language, printer job language PJL का फुल फॉर्म होता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पीजेएल का full form printer job language होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग करते हैं, निम्न में से कौन सा मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? कई ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग करते हैं, मल्टीटास्किंग करते हैं मतलब एक ही समय पर एक से अधिक टास्क को कंप्लीट करने की सुविधा प्रदान करते हैं। निम्न में से कौन सा मल्टीटास्किंग सिस्टम नहीं है? हमें यहां पर चार ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम दिए गए हैं और हमें यह बताना है कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को सपोर्ट नहीं करता है। मल्टीटास्किंग का मतलब क्या है? मल्टीटास्किंग का मतलब है एक ही समय पर एक से अधिक कार्यों को करना। टास्क मतलब होता है कोई काम और एक ही समय पर एक से अधिक टास्क परफॉर्म करना, एक से अधिक कार्य को करना कहलाता है मल्टीटास्किंग। हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि मल्टीटास्किंग नहीं करता है। तो आप ध्यान से यदि ऑप्शन को देखें तो तीन ऑप्शन तो दिए गए हैं विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के और एक दिया गया है एमएस डॉस का। जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है यह विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम तो मल्टीटास्किंग को सपोर्ट करता है, लेकिन एमएस डॉस मल्टीटास्किंग को सपोर्ट नहीं करता है। विंडोज भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, डॉस भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडोज को भी माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया, डॉस को भी माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया। विंडोज एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है। जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है वह ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर वर्क करता है, जबकि एमएस डॉस सीयूआई मतलब कैरेक्टर यूजर इंटरफेस पर वर्क करता है। Windows operating system Microsoft company ने बनाया, एमएस डॉस भी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया, लेकिन विंडोज वर्क करता है जीयूआई पर और एमएस डॉस वर्क करता है सीयूआई पर। जो एमएस डॉस है, एमएस डॉस मतलब Microsoft disk operating system, disk operating system DOS का फुल फॉर्म है। यह एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि सीयूआई पर वर्क करता है। सीयूआई मतलब कैरेक्टर यूजर इंटरफेस पर। डॉस में प्रत्येक कार्य के लिए एक निश्चित कमांड यूज की जाती है और डॉस एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो एक बार में एक ही टास्क को परफॉर्म करता है। डॉस में प्रत्येक कार्य के लिए एक निश्चित कमांड का यूज किया जाता है। तो डॉस एक यहां पर मल्टीटास्किंग नहीं करने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, विंडोज एक्सपी में एक्सपी का फुल फॉर्म क्या होता है? विंडोज एक्सपी में एक्सपी का फुल फॉर्म होता है एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, M S DOS. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कंप्यूटर में ब्लैंक एक इमेज है जो एप्लीकेशन, फीचर, प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करती है, जो यूजर के लिए मायने रखती है। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस मतलब जीयूआई, जीयूआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Graphical user interface. Graphical user interface computer में ब्लैंक एक इमेज है जो एप्लीकेशन मतलब सॉफ्टवेयर, फीचर मतलब कोई विशेषता या कोई प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करती है जो यूजर के लिए मायने रखती है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में एक इमेज है जो किसी एप्लीकेशन को, फीचर को या प्रोग्राम को दर्शाती है और यूजर के लिए मायने रखती है, वह कहलाता है आइकन। आइकन एक स्मॉल साइज का ग्राफिक्स होता है, इमेज होती है जो कि किसी एप्लीकेशन को, किसी फीचर को, किसी प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करता है। आइकन होता क्या है? आइकन एक स्मॉल साइज का ग्राफिक्स होता है जो किसी फाइल, फोल्डर, एप्लीकेशन, फीचर को या प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करता है और आइकन के माध्यम से यूजर किसी भी फाइल, फोल्डर या एप्लीकेशन को ओपन कर सकता है। तो आइकन एक स्मॉल साइज का ग्राफिक्स होता है जो कि किसी फाइल, फोल्डर, एप्लीकेशन या फीचर को रिप्रेजेंट करता है और आइकन के माध्यम से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन आपको तैयार करना है, आइकन का एक्सटेंशन होता है dot I C O. Icon file का एक्सटेंशन क्या होता है? Dot I C O. इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आइकन। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह बार है जो कंप्यूटर सिस्टम में विंडोज स्क्रीन के नीचे चलता है। वह बार है जो कंप्यूटर सिस्टम में विंडोज स्क्रीन के नीचे चलता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और यहां पर बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कंप्यूटर सिस्टम में विंडोज स्क्रीन के नीचे चलता है। Option number A title bar, option number B task bar, option number C tool bar और option number D menu bar. तो आपने देखा होगा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी भी विंडो के नीचे क्या दिखता है? टास्क बार। जब भी आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हो तो बाय डिफॉल्ट बॉटम में शो होता है, बॉटम में task bar. Windows operating system में बॉटम में मतलब नीचे शो होता है टास्क बार, जो कि यह जानकारी शो करता है कि आपके कंप्यूटर पर अभी कौन-कौन से प्रोग्राम ओपन है।
आपके कंप्यूटर पर जो जो प्रोग्राम या एप्लीकेशन अभी ओपन होते हैं उनके आइकन को टास्क बार में शो किया जाता है। Task bar by default bottom में शो होता है। टास्क बार पर जो प्रोग्राम अभी रन हो रहे होते हैं उनके आइकन को शो किया जाता है। जब भी हम किसी सॉफ्टवेयर को मिनिमाइज करते हैं तो वह टास्क बार पर शो होता है और टास्क बार के द्वारा हम किसी प्रोग्राम को एक्सेस भी कर सकते हैं। इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। हमारे कंप्यूटर का यह टास्क बार है। Task bar by default bottom में शो होता है और जो जो प्रोग्राम हमारे कंप्यूटर पर ऑन होते हैं उनके आइकन को टास्क बार पर शो किया जाता है। तो टास्क बार बाय डिफॉल्ट कहां शो होता है? बॉटम में, नीचे चलता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, task bar. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रोग्राम जो कंपाइलर के लिए इनपुट होता है ब्लैंक कहा जाता है। एक प्रोग्राम जो कंपाइलर के लिए इनपुट होता है ब्लैंक कहा जाता है। हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कंपाइलर से संबंधित। एक प्रोग्राम जो कंपाइलर के लिए इनपुट होता है ब्लैंक कहा जाता है। आज की वीडियो में ही हमने कंपाइलर से संबंधित एक क्वेश्चन और भी समझा था कि कंपाइलर क्या है। कंपाइलर एक लैंग्वेज प्रोसेसर है, लैंग्वेज प्रोसेसर। कंपाइलर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर भी कहलाता है। कंपाइलर सिस्टम सॉफ्टवेयर भी है और कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को लो लेवल लैंग्वेज में बदलता है और कंपाइलर एक साथ कंप्लीट प्रोग्राम को बदलता है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को एक ही बार में लो लेवल लैंग्वेज में बदल देता है और कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम को बदलता है। हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को कहा जाता है सोर्स कोड या सोर्स प्रोग्राम। सोर्स कोड या सोर्स प्रोग्राम कंपाइलर में इनपुट होता है और कंपाइलर आउटपुट क्या देता है? लो लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम या ऑब्जेक्ट कोड। मतलब कंपाइलर में इनपुट होगा सोर्स प्रोग्राम और आउटपुट में क्या मिलेगा हमें? Object code. Compiler high level language के प्रोग्राम को इनपुट के रूप में लेता है, मतलब सोर्स कोड को या सोर्स प्रोग्राम को इनपुट के रूप में लेगा और उसका आउटपुट क्या देगा? लो लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम या ऑब्जेक्ट कोड। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, source program. एक प्रोग्राम जो कंपाइलर के लिए इनपुट होता है वह होगा सोर्स प्रोग्राम, सोर्स कोड या हाई लेवल लैंग्वेज में बनाया गया प्रोग्राम। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है? यह क्वेश्चन मेमोरी से संबंधित है। हमें यहां पर चार प्रकार की मेमोरी के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है। मेमोरी दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी वह मेमोरी होती हैं जो डायरेक्ट सीपीयू से जुड़ी होती हैं, डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट होती हैं, जबकि सेकेंडरी मेमोरी डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट नहीं होती हैं। प्राइमरी मेमोरी की स्पीड फास्ट होती है, सेकेंडरी मेमोरी की स्पीड स्लो होती है। प्राइमरी मेमोरी कम मात्रा में डेटा को स्टोर करती हैं, जबकि सेकेंडरी मेमोरी अधिक मात्रा में डेटा को स्टोर करती हैं। हमें चार डिवाइस के मेमोरी के नाम दिए गए हैं और पूछा गया है इनमें से कौन सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है। तो हार्ड डिस्क तो एक सेकेंडरी मेमोरी है, सीडी भी एक सेकेंडरी मेमोरी है, डीवीडी भी एक सेकेंडरी मेमोरी है, लेकिन रैम एक प्राइमरी मेमोरी है। प्राइमरी मेमोरी रैम जिसका फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि हमारे कंप्यूटर की एक प्राइमरी मेमोरी होती है। मेन मेमोरी भी होती है। प्राइमरी मेमोरी को क्या भी कहा जाता है? Main memory. रैम एक प्राइमरी मेमोरी है, मेन मेमोरी है, जिसका फुल फॉर्म होता है random access memory. RAM current time पर यूज होने वाले डेटा को स्टोर करती है। जो डेटा करंट टाइम पर सीपीयू के द्वारा यूज किया जाता है उसे रैम में स्टोर किया जाता है। जब तक कंप्यूटर सिस्टम ऑन रहता है तब तक रैम में डेटा स्टोर रहता है। कंप्यूटर सिस्टम के ऑफ होने पर रैम से डेटा डिलीट हो जाता है। जब हम किसी फाइल को, किसी प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं तो वह रैम में स्टोर हो जाता है। रैम एक प्राइमरी मेमोरी है। आपको दो क्वेश्चन और तैयार करने हैं। डीवीडी का फुल फॉर्म, डीवीडी का फुल फॉर्म होता है digital versatile disc, digital versatile disc. CD का full form compact disc, CD का फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट डिस्क। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रैम एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है, रैम एक प्राइमरी मेमोरी का टाइप होती है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो आज की वीडियो में हमने CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।